ये पैगाम है भारत के हर कंटेंट क्रिएटर के नाम।
जय भीम जय भीम बड़ा सीधा हसीन जय भीम जय भीम।
Jai Bhim app available on the Play Store and Apple App Store now.
Uttar Pradesh के विधानसभा चुनाव में बहुजन समाज पार्टी के अब तक के सबसे खराब प्रदर्शन के बाद बहन मायावती जी देर से ही सही लेकिन कुछ सक्रियता दिखा रही है। अब ऊपर से नीचे तक संगठन के पेच कसे जा रहे हैं। इसी कड़ी में रविवार को लखनऊ में बहन मायावती जी ने बहुजन समाज पार्टी की हार की समीक्षा के लिए मीटिंग बुलाई थी। इस बैठक में यह फैसला हुआ कि बहुजन समाज पार्टी में राज्य के चार महत्वपूर्ण समूहों को समान प्रतिनिधित्व दिया जाएगा। ये समूह है दलित, ओबीसी, मुस्लिम और सवर्ण। दरअसल अब तक बहुजन समाज पार्टी की ओर से हर विधानसभा में एक समन्वयक यानी कि कोऑर्डिनेटर नियुक्त किया जाता था। आमतौर पर यह ज़िम्मेदारी दलित नेताओं को मिलती थी, लेकिन अब बहन मायावती जी ने प्लान बनाया है कि हर विधानसभा में चार नेताओं को जिम्मा दिया जाए। ये चारों नेता अलग अलग वर्गों के होंगे। इस बार के विधानसभा चुनाव में बहुजन समाज पार्टी को महज बारह दशमलव आठ आठ फ़ीसदी ही वोट मिले और सिर्फ़ एक सीट पर ही संतोष करना पड़ा। खुद बहन मायावती जी ने ये माना कि उनकी अपनी जाटो बिरादरी के अलावा अन्य वर्गों का समर्थन उन्हें नहीं मिल सका। ऐसे में उन्होंने अन्य समुदायों को भी लुभाने के लिए प्लानिंग तेज कर दी है। फ़िलहाल बहुजन समाज पार्टी का पूरा फोकस 2024 के आम चुनाव में अच्छा प्रदर्शन करने पर है। एक सीनियर लीडर ने कहा कि अब तक हर विधानसभा में एक अध्यक्ष होता था और ये अनुसूचित जाति का ही होता था। अब इस लेवल पर चार नेता नियुक्त किए जाएँगे। बहन मायावती जी ने जल्द ही उनके पदनामों के ऐलान का फैसला किया है। ये चार नेता अलग अलग समुदायों के होंगे। उन्होंने कहा कि इन नेताओं की ज़िम्मेदारी दी जाएगी कि वे अपने समुदायों को पार्टी के साथ जोड़ने का काम करें। विधानसभा के लेवल पर इस तरह से काम किए जाने से फ़ायदे की उम्मीद है। बहुजन समाज पार्टी के लीडर ने कहा कि नुक्कड़ सभाओं और रैलियों से ज़्यादा ज़ोर रहेगा कि ये नेता व्यक्तिगत तौर पर अपने समुदायों के बीच जाएँ और उन्हें साथ लाने का काम करें। बता दें कि बहन मायावती जी ने कड़े फैसले लेते हुए 18 जोनल कोऑर्डिनेटर्स को हटा दिया है और तीन नए समन्वयक नियुक्त किए हैं। इन तीन नेताओं में दो दलित हैं, जबकि एक मुस्लिम लीडर है। बहुजन समाज पार्टी के नेता ने कहा कि इन तीन कोऑर्डिनेटर्स की रिपोर्ट के आधार पर हर विधानसभा में नेताओं की नियुक्ति की जाएगी। इसके अलावा भाईचारा कमेटियों की एक बार फिर से शुरुआत होगी। बता दें कि विधानसभा चुनाव के नतीजों के बाद बहन मायावती जी ने कहा था कि यदि मुस्लिमों ने उन्हें वोट दिया होता तो फिर दलितों के अपने बेस वोट के साथ बीएसपी ही भारतीय जनता पार्टी को हरा सकती थी। बहन मायावती जी ने अपनी हार के लिए उस प्रचार को भी जिम्मेदार ठहराया कि सभी मुस्लिम समाजवादी पार्टी का समर्थन कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि इसके चलते पोलराइजेशन हुआ और जाटों के अलावा दलित समुदाय की कई बिरादरियों ने भारतीय जनता पार्टी को वोट दिया।